नमस्ते फ्रेंड्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Reena's Indian culture and Vastu Shastra में। फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता है, अगले महीने रंगों का त्यौहार होली आ रहा है। होली से ठीक आठ दिन पहले holashtak लग जाते हैं और Holika Dahan के दिन तक चलते हैं। holashtak यानी आठ दिनों का वो समय जब हिंदू धर्म में मांगलिक कार्यक्रम जैसे शादी, ब्याह, मुंडन, गृह प्रवेश आदि निषेध माने जाते हैं। इस बार Holika Dahan की तारीख है सात मार्च, मंगलवार, यानी आठ दिन पहले सत्ताईस फरवरी से holashtak लग जाएंगे। हिंदू तिथि की बात करें तो Holika Dahan फागुन माह की पूर्णिमा को होता है और आठ दिन पहले फागुन माह की अष्टमी से ही holashtak शुरू हो जाते हैं और Holika Dahan के साथ ही ये अशुभ काल समाप्त होता है। होली का अष्टक क्यों लगते हैं और इस दौरान शुभ काम क्यों नहीं किए जाते हैं, इसके पीछे ग्रहों की अवस्था और पौराणिक कथा मशहूर है। चलिए जानते हैं holashtak को लेकर क्या मान्यताएं हैं और इन दिनों में क्या नहीं करने की सलाह दी जाती है। ग्रहों की बात करें तो Jyotish Shastra में यह कहा जाता है कि फागुन माह की पूर्णिमा से पहले के आठ दिन लगभग सभी नवग्रह अस्त और रुद्र अवस्था में होते हैं, यानी इन दिनों ग्रह अस्त होकर अशुभ फल देते हैं। इसलिए मान्यता है कि अगर इन दिनों में कोई शुभ काम किया जाता है तो उसका फल या अंत शुभ नहीं होता है। इसलिए शुभ कार्यक्रम जैसे शादी, सगाई, नए गृह में प्रवेश, बच्चे का मुंडन और यहाँ तक कि नई गाड़ी इत्यादि भी इस समय नहीं खरीदी जाती है, क्योंकि माना जाता है कि ग्रहों की रुष्ट दृष्टि अच्छे काम भी बाधित कर सकती है। holashtak को लेकर प्रहलाद की पौराणिक कथा तो सबने सुनी होगी। कहा जाता है कि hiranyakashyap अपने ही पुत्र नारायण Bhakt Prahlad से नाराज था। उसने प्रहलाद को मारने के लिए पूर्णिमा का दिन चुना। पूर्णिमा के दिन से आठ दिन पहले ही उसके निर्दयी पिता ने उसे कई तरह की यातनाएं देनी शुरू कर दी ताकि वो डरकर पिता का भक्त बन जाए। लेकिन प्रहलाद अपनी भक्ति से नहीं डिगा।
आठवें दिन प्रहलाद की बुआ होलिका ने अपनी गोद में बिठाकर अपने भतीजे को भस्म करने की कोशिश की, लेकिन Bhakt Prahlad का बाल भी बांका न हुआ और होलिका जलकर भस्म हो गई। मान्यता है कि पूर्णिमा से पहले के वो आठ दिन जब Bhakt Prahlad ने यातनाएं सही holashtak कहलाते हैं। इसी कारण इन दिनों में शुभ कामकाज करने की मनाही होती है। इन कामों को न करने की दी जाती है सलाह, जिसमें कुछ इस प्रकार है। holashtak में मान्यता अनुसार शुभ और मांगलिक कार्यक्रम की मनाही होती है। इस दौरान शादी ब्याह तो नहीं कराए जाते, सगाई और तिलक आदि भी आयोजित नहीं करना चाहिए। इन दिनों में नया वाहन या नया सामान खरीदना नहीं चाहिए। इन दिनों में नए मकान की डील या गृह प्रवेश भी नहीं करना चाहिए, इसको अशुभ माना जाता है। इन दिनों में बच्चे का मुंडन संस्कार, नामकरण और जनेऊ संस्कार भी करने की मनाही की जाती है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर अवश्य करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।